हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल Vivek Rana स्टॉक्स पर दिल से। तो दोस्तों बात करूंगा TTML share की लेटेस्ट न्यूज़ और लगातार आप इसके बारे में जानना चाहते हैं सर इसमें क्या करें। दोस्तों देखिए, मैं बोलूँगा अगर आपने स्टॉक को काफ़ी सस्ते में बाई किया है तो आप स्टॉक को होल्ड करो, राइट। और अगर आप दोबारा एंट्री करना चाहते हो, दोबारा से मतलब क्वांटिटी बढ़ाना चाहते हो, तो मैं बोलूँगा एक डिप का इंतज़ार करो। जब तक स्टॉक में एक डिप नहीं आ जाता आप स्टॉक को बाय मत करना, मतलब दोबारा से एंट्री मत करना। और जो लोग फ्रेश एंट्री करना चाहते हैं, सिर्फ ये देख के कि स्टॉक ने 1500% का गेन दिया है मात्र 8 महीने के अंदर, तो भाई मैं बोलूँगा, रिक्वेस्ट करूँगा, रुको जाओ, ठहर जाओ, एक डिप आने दो। डिप आने के बाद थोड़ा सस्टेन करने दो, स्टॉक में ट्रेडिंग होने दो। ट्रेडिंग का मतलब अभी स्टॉक अपर सर्किट में जा रहा है, ठीक है, या तो स्टॉक में ट्रेडिंग होने दो या लोअर सर्किट लगने दो, इन दोनों में से एक काम होने दो। जिस दिन ये काम हो जाएगा आप स्टॉक को दोबारा एंट्री कर सकते हो, क्योंकि stock market पे आपको पेश, आपको पेशेंस बहुत इंपॉर्टेंट है, मैटर करता है भाई। तो इसलिए बोल रहा हूँ पेशेंसली वेट करो, डेफिनेटली मौका मिलेगा, ठीक है। अब बात करते हैं TTML share का बिग अपडेट क्या है दोस्तों, क्या स्टॉक 100 रुपये जा सकता है, ये अभी लास्ट में बतलाऊंगा। अभी पहले हम बात करते हैं कि स्टॉक में चल क्या रहा है भाई, ये स्टॉक ऊपर चले गया, इतना कैसे चले गया, क्यों चले गया, जानने का प्रयास करते हैं। दोस्तों यहाँ पर एक छोटा सा इन्फोग्राफिक है जिसमें आपको बताया जा रहा है कि कंपनी लगातार loss making company है, राइट। आपको मोस्टली स्टॉक ने 40 टाइम से इसके जो लास्ट क्वार्टर प्रॉफिट देखते हो 40 टाइम्स में 10 सालों में 39 टाइम कंपनी ने लॉस दिया है, मात्र एक या दो टाइम ही प्रॉफिट दिया है, तब भी स्टॉक का भाई 2 से 15 हो गया। क्यों हो गया भाई, क्या ऐसा क्या बवाल आ गया, क्या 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 हो गया कि ये स्टॉक का प्राइस इतना ऊपर चले गया। तो दोस्तों आपको बता देना चाहता हूँ, मैं आपको छोटा सा आर्टिकल है, ये देख सकते हो, ये रहा रिटर्न, आप देख सकते हो 1500% का गेन दिया है, 2 रुपये से स्टॉक आपका ऑलमोस्ट 50 रुपये हो गया, राइट। कंपनी लगातार लॉस मेकिंग है, डेट लगातार बढ़ रहा है, फिर भी कंपनी का प्राइस 1500% कैसे भाग गया। तो दोस्तों देख सकते हो, एक छोटा सा मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जैसे आपको पता है टाटा काफ़ी बड़ा नाम है भाई, सिर्फ नाम के वजह से भी आप बोल सकते हो स्टॉक में इतनी बाइंग देखने को मिल रही है। और साथ में जो इनके पेरेंट कंपनी है, मतलब एक बड़ी कंपनी है टाटा सन्स करके, ये लगातार सपोर्ट दे रही है इस छोटी कंपनी को। और इनके तरफ से छोटे-मोटे बयान भी आते रहते हैं कि जो भी कैश फ्लो मतलब शॉर्टफॉल पड़ेगा लिक्विडिटी में, कैश में, ये डेफिनेटली हेल्प करेंगे। और साथ में जो इनके इम्प्रूवमेंट प्लान है एफ आई ट्वेंटी वन में, उनमें भी हेल्प करेंगे, ये लगातार बोलने में लगे हैं। और साथ में जैसे आपको पता है मई 25, मैं आपको डेट दिखा देता हूँ, राइट, मई 25 ये रहा, ठीक है। इन्होंने क्या बताया गया, टाटा सन्स ने रिवाइविंग करने के टाटा टेली सर्विसेज को एक छोटा सा एप्लीकेशन लॉन्च किया था, सुपर ऐप तो आपको पता है, ठीक है, वो अक्टूबर के समय आया था, तब भी स्टॉक का प्राइस 2 से 12 हो गया था। और दोबारा से एक और एप्लीकेशन लॉन्च करने की इन्होंने बस एक न्यूज़ आई है, ठीक है, उसको बोला जाता है स्मार्ट फ्लो, जिसमें छोटे जो एस एम ई बिजनेस होते हैं उन सबको ये जोड़ने का प्रयास करेगी। तो इस वजह से भी दोस्तों आप बोल सकते हो स्टॉक में काफ़ी बड़ी तेज़ी देखने को मिल रही है। और सबसे बड़ा कारण तो मैं आपको बता चुका हूँ कि भाई जब इतना बड़ा कैश अभी तक डाला जा चुका है, राइट, TTML में इन्वेस्टमेंट की जा चुकी है और साथ में इतने अच्छे बयान जब लगातार कंपनी की तरफ से आएंगे तो भाई छोटी जो कंपनी होती है टाटा की उसमें तो भैया डेफिनेटली अपर सर्किट तो लगना नॉर्मल सी बात है। तो आप बोल सकते हो सिर्फ इस छोटे से एसएमई एप्लीकेशन आने की वजह से, जो इन्होंने एक नया एप्लीकेशन लॉन्च किया स्मार्ट फ्लो, उसके वजह से स्टॉक में इतनी बड़ी तेज़ी देखने को मिल रही है। तो अब बात करते हैं भाई स्टॉक में फ्यूचर क्या रहेगा स्टॉक का, ये मुझे बताओ कि फ्यूचर क्या रहेगा। दोस्तों देखो मैं आपको लेके चलता हूँ स्टॉक के चार्ट की तरफ, थोड़ा जानने का प्रयास करते हैं चार्ट के माध्यम से। तो आप देख सकते हो, अभी आपको चार्ट पे दिखाऊंगा। पहले यहाँ देखिए फोर्टी नाइन रुपये का ट्रेड कर रहा प्राइस। एंड दोस्तों आप देख सकते हो स्टॉक में पेंडिंग बायर्स है ऑलमोस्ट कितने, ग्यारह लाख से भी ज़्यादा पेंडिंग बायर्स है फोर्टी नाइन रुपीज़ के प्राइस में। दोस्तों यहाँ भी देखिए, यहाँ पर आपको डिलीवरी परसेंटेज ये एनएससी के साइड में नहीं दिखा रहा है, मतलब भाई स्टॉक में अपॉर्चुनिटी ही नहीं मिल पा रही आपको बाय करने की, समझ पा रहे हो, ठीक है। जब भी स्टॉक में एक अपॉर्चुनिटी आती है, मतलब बाय और सेल की, मतलब जैसे सेलर्स एक्टिवेट होते थोड़े बहुत प्रॉफिट बुकिंग जोन जब भी आता है, सेलर्स जब अपना माल थोड़ा बेचता है तो वहाँ पर भैया बायर्स ही इतने होते हैं कि बायर्स ही इतने होते हैं कि भाई स्टॉक को लगातार फिर अपर सर्किट पे जाना पड़ता है, क्योंकि स्टॉक, क्योंकि भाई अब जब बायर्स इतने ज़्यादा होंगे तो स्टॉक तो भैया क्या कर पाओगे, कुछ नहीं कर पाओगे। तो अब करना क्या आपको बता देना, स्टॉक लगातार एक मंथ के चार्ट में लगातार ऊपर जा रहा है, सिक्स मंथ के चार्ट में स्टॉक आपको लगातार ऊपर जाते हुए नजर आएगा। अब बात करते हैं मैक्स चार्ट की। दोस्तों देखिए स्टॉक का जो प्राइस है अभी अपने दो हज़ार आठ के हाई के आसपास आने वाला है, ठीक है। आप देख सकते हो ये रहा साठ रुपये का हाई है, तो डेफिनेटली दोस्तों एक ये रजिस्टेंस की तरह काम कर सकता है। तो मैं आपको ये बोलूँगा भाई आप ज़्यादा ना इंतज़ार मत करो, इंतज़ार मतलब जो आपको इंतज़ार का फल है वो मिलने वाला है, क्योंकि ये स्टॉक बहुत जल्द अब नीचे आने वाला है। और डेफिनेटली दोस्तों अगर ये साठ रुपये के ऊपर, मुझे लगता नहीं है वैसे तो साठ रुपये के ऊपर ही क्लोज़ करने वाला नहीं करेगा, साठ रुपये तक ये स्टॉक जा सकता है, लेकिन साठ रुपये के ऊपर ही क्लोज़ नहीं कर पाएगा। और ये साठ रुपये के ऊपर एक या दो दिन कैंडल बनाएगा सत्तर अस्सी रुपये मैक्स टू मैक्स, उसके बाद ये स्टॉक नीचे गिरने वाला है, ठीक है। ये रजिस्टेंस लेके नीचे गिर सकता है यहाँ से। तो आपको क्या करना है, आपको वेट करना है अपॉर्चुनिटी का, और अगर आप चाहो तो साठ रुपये के लेवल्स में प्रॉफिट बुकिंग करना स्टार्ट कर सकते हो, या तो फिर आप क्या करो, सिंपल सा है बॉस, जैसे स्टॉक में एक लोअर सर्किट लगना स्टार्ट होगा आप वेट करोगे अपॉर्चुनिटी का, मतलब स्टॉक को बाय करोगे डिप में, ठीक है। आप अगर सबसे अच्छा प्राइस मैं बोलता हूँ स्टॉक को री एंट्री करने का दोबारा मौका मिलता है जब नीचे गिरेगा तो भाई तीस से चालीस रुपये की रेंज होगी, तीस से चालीस रुपये की रेंज, इससे पहले स्टॉक को एंट्री मत करना अगर स्टॉक सत्तर रुपये से नीचे गिरता है, ठीक है।
क्या बोला, सत्तर रुपये से अगर स्टॉक दोबारा नीचे गिरता है तो तीस से चालीस रुपये की रेंज होगी दोबारा एंट्री करने की। इससे पहले एंट्री मत करना, अदरवाइज़ आपका पैसा बहुत बुरी तरीके से स्टॉक में फंस सकता है। और अभी के लेवल्स में तो भाई कतई रिकमेंडेशन नहीं है स्टॉक में पैसा लगाने की, ठीक है। फोर्टी नाइन रुपीज़ हो चुका है दो रुपये से, भैया कोई समझ रहे हो ना मैं क्या कहना चाहता हूँ। पंद्रह सौ परसेंट का गेन हो चुका है, पंद्रह सौ परसेंट का। अगर आप अभी लगाओगे तो सोचो कि आप कितने पीछे हो, आप पंद्रह सौ परसेंट की गेन ऑलरेडी मिस कर चुके हो, अपॉर्चुनिटी मिस कर चुके हो। लेकिन जो व्यक्ति अभी दो रुपये के लेवल में बाई किया होगा वो तो भैया इसको मज़े से खा रहा होगा, लेकिन अगर आप अभी बाई करोगे तो भाई ये फोर्टी नाइन से ना दोबारा से चौदह रुपये भी आ सकता है, क्योंकि स्टॉक चौदह रुपये से चलना स्टार्ट हुआ था। सिर्फ दो न्यूज़ के वजह से स्टॉक इतना पंप हो गया। और प्रमोटर्स जो लगातार टाटा सन्स अच्छी वो बोल रही है, कमेंट्री पास कर रही है, उसके वजह से ऊपर जा रहा है। लेकिन अगर हल्की सी भी वहाँ से नेगेटिव कमेंट्री आ गई ना, हल्की सी भी, हल्की सी भी हवा चल गई नेगेटिव, ये स्टॉक धड़ाम हो जाएगा, धड़ाम, समझ गए। तो भैया सोच समझ के इन्वेस्टमेंट करना, ये मेरी सलाह रहेगी बस। बाकी जो अपडेट देना था कि स्टॉक क्यों भागा इतना, मैंने आपको बता दिया। साथ में ये भी न्यू र्यूमर चल रही है कि फाइव जी में आने वाला है, सब र्यूमर्स है, र्यूमर्स की वजह से स्टॉक इतना ज़्यादा, इतना ज़्यादा पंप किया गया है। तो मैं बोलूँगा भाई र्यूमर्स में मत आना, किसी के कहने में मत आना, किसी के उस बहकावे में मत आना, और अभी के प्राइस में बिल्कुल भी इन्वेस्टमेंट मत करना। हो सके तो वेट करना अपॉर्चुनिटी का, जितना नीचे गिरे उतना सही होगा, ये मेरा मानना है। अगर ये चौदह रुपये से ऑलमोस्ट आपका पच-, सत्तर रुपये जाता है तो देखो भाई ऑलमोस्ट, आ, ऑलमोस्ट ये स्टॉक अगर रिट्रेसमेंट लेगा तो मैं अगर गलत नहीं हूँ तो ये स्टॉक आराम से आपको फिर तीस और पैंतीस रुपये के लेवल्स में मिलना चाहिए। उससे पहले भैया मैं तो कभी हाथ ना लगाऊँ, ठीक है भाई। तो मेरे को समाप्त करता हूँ, आशा करता हूँ आपको समझ आ गया होगा टी टी एम एल के पीछे की जो, अ, जो मूविंग, जो स्टॉक ऊपर जा रहा है इतना क्यों जा रहा है। साथ में फ्यूचर में आप क्या कर सकते हो वो भी मैंने शेयर कर दिया आपके साथ। अगर आप चाहो तो प्रॉफिट बुकिंग करना स्टार्ट कर सकते हो और न्यू एंट्री करने की रिकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं है, सजेशन बिल्कुल भी नहीं है। राइट, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो।